जे जे नाम ये सुना गाओं में सुभ हो शाम अब आप कहें जे जे नाम ये सुना गाओं में सुभ हो शाम जे जे नाम ये सुनाम भाहूं में सुभो शाम ये सुआ, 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 ये जे जे कर, ये सुकी, जे जे कर, अब आप कहें, जे जे कर, जे जे कर, जे जे कर, ये सुकी, जे जे कर, एक बार फिर कहें, अब आप की बारी, बोलिए, काईए, जे जे कर, जे जे कर, जे जे कर, ये सुकी, जे जे कर, जे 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 नाम, ये सुनाम, गाउं में सुबो शाम, जे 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 नाम, ये सुनाम, गाउं में सुबो शाम, ईएजे नम इसू नम घौ में सुबसां इसू आभ, इसू आभ, इसू आभ, इसू आभ, इसू आभ जै जै का, जै जै का, जै जै का, जै सुकी, जै जै का, जै जै नाम ये सुनाम, गाउ में सुबु शाम, जै जै नाम ये सुनाम, गाउ में सुबु शाम, बलहीन का सहारा पापियों का दोस्त है तू बलहीन का सहारा पापियों का दोस्त है तू यस तू है कुतना प्यारा शब्द ना कहते बताओं जै जै नाम ये सुनाम दाउं मैं सुबोघ शाम जे जेना ये सुनाम दाउं मैं सुबोघ शाम イे सुवाँ ये सुवाँ harp ये सुवाँ सब मिन्य कह ए है ये सुआ ये सुआ ये सुआ ये सुआ जै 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 का रफाब दो जै जै का जै जै का जैसु की जै जै का जै जै नाम ये सुनाम गाम में सुबो शाम जै जै नाम ये सुनाम गाम में सुबो शाम तुझ में बना रहूं तो अमरित फल लाओं में तुझ में बना रहूं तो अमरित फल लाओं में गाओं तेरी जैसा दातो तुझ साबन जाओं में तुझ में बना रहूं तो अमरित फल लाओं में गाओं तेरी जैसा दातो तुझ साबन जाओं में जे जे नाम, येस्व नाम, गाउ में सुबूर शाम Iesua, Iesua, Iesua जे जे कॉर, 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 जे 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 का, जे जे का, जे जे का जे सपी, जे जे का जे जे राम ये सुनाम गौम में सुबू शाम तू ही है जो मुझे को बुलाता देता है जीवन जल तू ही है जो मुझे को बुलाता देता है जीवन जल पाउं तेरी शक्ति सदा और योजना है सबल तू ही है जो मुझे को बुलाता देता है जीवन जल पाउं तेरी शक्ति सदा और योजना है सबल जे जे नाम येसु नाम गाउं में सुबूर शाम जे जे नाम येसु नाम गाउं में सुबूर शाम जे सुआ, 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 जेसुआ, जे जे सुआ, जे सुआ, जे जै जै कार अब आप गए जै जै नाम ये सुनाम गाउं में सुबो शाम जै जै नाम ये सुनाम गाउं में सुबो शाम जै जै नाम ये सुनाम ये सुनाम गाउं में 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 सुनाम काओं में सुबूशाम जे जे नाम येस्वार नाम गाऊं मैं सुबो शाम येसुआ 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 अब आपके इसकीत को गा सकते हैं हललुया गहरे प्योर से तूने प्यार किया आप मेरे साथ लाएं, हालेलुया गहरे प्यार से तूने प्यार किया मां से गहरा है प्यार ये सुखा सब मिल के कहें मां से गहरा है प्यार ये सुखा गहरे प्यार से तूने प्यार किया एक बड़ फिर कहें हालेलुया, थैंक यू जीजुजू थैंक यू जीजू, थैंक यू जीजू, थैंक यू जीजुजू अब आप कहें मां से गहरा है ये सुखा मां से गहरा है प्यार हे सुखा गहरे प्यार से तूने प्यार किया कहरे प्यार से तूने प्यार किया मां से गहरा है प्यार हे सुखा मां से गहरा है प्यार हे सुखा कहरे प्यार से तूने प्यार किया कहरे प्यार से तूने प्यार किया मां से गहरा है प्यार हे सुखा मां से गहरा है प्यार हे सुखा कहरे प्यार से तूने प्यार किया कहरे प्यार से तूने प्यार किया मां से गहरा है प्यार ये सुखार मां से गहरा है प्यार ये सुखार तुझे मैं कभी भूलूँगा नहीं तेरे साथ साथ मैं चलूँगा एक नूर के समान रहूँगा तेरे साथ साथ मैं चलूँगा एक नूर के समान रहूँगा गहरे प्यार से तुने प्यार किया मां से गहरा है प्यार ये सुखार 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 तेरी मर्जी से मैं सदा चलूँ तेरी मर्जी से मैं सदा चलूँ इक नूर के समान रहूँगा इक नूर के समान रहूँगा ये सुखा नाम मेरे प्राण की रक्षा मेमने का लहूँ मेरे घर की सुरक्षा ये सुखा नाम मेरे प्राण की रक्षा मेमने का लहूँ मेरे घर की सुरक्षा छिपकराने वाली महामारी से दरेंगे नहीं हम डरेंगे नहीं दरेंगे नहीं हम डरेंगे नहीं येसु का नाम मेरे प्राण की रक्षा नीमने का लहू मेरे घर की सुरक्षा येसु का नाम मेरे प्राण की रक्षा नीमने का लहू मेरे घर की सुरक्षा रोगों का भै और मृत्यू का ड़ै येशु के नाम में हो अब दू रोगों का भै और मित्यू का ड़ै रोगों का भै और मृत्यू का ड़ै येशु के नाम में हो अब दू येशु का नाम मेरे प्राण की रक्षा जीमनी का लहू मेरे घर की सुरक्षा येशु का नाम मेरे प्राण की रक्षा जीमनी का लहू मेरे घर की सुरक्षा विपत्ती कोई हम पर ना पड़ेगी थेरे के निकट उखना आएगा विपत्ती कोई हम पर ना पड़ेगी थेरे के निकट उखना आएगा येशु का नाम मेरे प्राण की रक्षा जीमनी का लहू मेरे घर की सुरक्षा येसु का नाम मेरे प्राण की रक्षा जीमनी का लहू मेरे घर की सुरक्षा सर्क किसे नामे घेरे हुए है सर्क किसे ना में घेरे हुए है सर के पिता हमें थामें हुए है सर के पिता हमें थामें हुए है सर के किसे ना हमें घेरें हुए है सर के पिता हमें थामें हुए है सर के पिता हमें थामें हुए है ये सुका नाम मेरे फ्रान की रक्षा नीमे का लहू मेरे घर की सु्रक्षा ये सुका नौम मेरे प्राण की रक्षा मेरे घर की सु्रक्षा करते रहे यसु नाम की सूथी करते रहे यसु नाम की सूथी भूल जाए रोगों के नाम सभी करते रहे यसु नाम की सूथी भूल जाए रोगों के नाम सभी पूल जाएं रोकों के नाम सबी ये सुका नाम मेरे प्राण की रक्षा देमने का लहू मेरे घर की सुरक्षा चिपकराने वाली महामारी से दरेंगे नहीं हम दरेंगे नहीं ये सुका नाम मेरे प्राण की रक्षा देमने का लहू मेरे घर की सुरक्षा ये सुका नाम मेरे प्राण की रक्षा तेनी का लव मेरे घर की सुरद की सरक किसे नामे घेरे हुए है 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 सरे के पेता हमे थामे हुए है ये सुका नाम मेरे प्राण की रक्षा ये निका लव मेरे घर की सुरक्षा ये सुका नाम मेरे प्राण की रक्षा ये निका लव मेरे घर की सुरक्षा जलाल तेरा है येसू सब मिलके कहें जलाल तेरा है येसू इसत तेरी है येसू तेरी प्रस्थिश में हाथ उठाएं तेरी प्रस्थिश में हाथ उठाएं तेरी हम दिल के गीत गाएं जलाल तेरा है येसू इसत तेरी है येसू तेरी प्रस्थिश को हाथ उठाएं तेरी हम दिल के गीत गाएं एक बार फिर कहें तेरी प्रस्थिश को हाथ उठाएं तेरी हम दिल के गीत गाएं तु है माहा तेरी मौजजे है माहा मौजजे मतलब मिरेकल तु है माहा तेरी मौजजे है माहा कोई भी तुझे सा नहीं कोई भी तुझे सा नहीं अराधना सभा में परमेशे के वचन को लेकर हमारे बीच में एमेजराश निकलाए हुए हैं अंकल के लिए हम परमेशे को धन्यवाद देना चाहते हैं जिसने मैंने पिछले सब्ता बताया कई सालों पहले जब यहां पर सेवकाई के शुरुवात हुई थी उन समयों में अंकल परिवार सेथ जुंगरपूर में थे और उनके क्या हूंगा उन लोग उनके सह भागिता के कारण इस शेतर के अंदर प्रभू का काम आरंब हो पाया बहुत साल बीच चुके लेकिन प्रभू नोस कारी को बढ़ाया और आज मिलकर प्रभू के अराध ना करने के लिए परमेशन हमें आउस्टर प्रदान किया तिंदरों में अंकल अंटी यहां पर हैं हमारे बीच में हैं और मैं विश्वास करता हूं उनका यहां पर रहना हम सब के लिए आशिश और अनुगर का कारण होगा और आगे का समय मैं चाहूँगा अंकल आएंगे और वचन सबसे बातचीत करेंगे तालिया बजाकर अंकल के लिए हम परमेशन को धन्यवाद देदे परमेशन के पवित्र नाम को खरदे से धन्यवाद में देता हूं और आप आविश्व गुड़ शुनेहम अल्ला दईवाद देवाद देवाद मायन लिखोन देवम यंद जीवत लोरिकी अवसरत नाइस तो अत्रम चेया और आज एक और बार प्रभु के वचन को लेकर आपकी बीच में आने का आऊ सर् परमिश्य ने मेरे जीवन में दिया उसके लिए मैं प्रभु के दन्यवाद देता हूं और आज इस कलीशा के पास बान प्रभु के लिए तमाम उपस्तित विश्वासिकनों के लिए मैं परमिश्य को धन्यवाद देता हूं और आप सभी के समुक अपने आपको एक और बार प्रभु के हाथों में सौनता हूं और तीस साल के बाद में यहां पर आने के लिए मेरे परिवार के साथ में मेरे बच्चों के साथ में प्रभु के आराधना करने का अवस्ता परमेश्व न दिया उसके लिए में प्रभु को दन्यवाद देता हूं और यहां पर पॉस्ट अफिस के अंदर मैं नोकरी करता था और उन्नी सो इकानवे में नाइंटी वन के अंदर ट्रांस्वर करके मैं केरल चला गया और विश्वासी के रूप में इस कलेश्या में सदर सिता उस्तमें यहां समें केरल गया लेकिन प्रभु न आउस्तर दिया कि सिवकाई के अंदर आज में एक पास्टर के रूप में मैं आपके समक वापसा आपाया हूं और यह परमेश्र सदास्त देव हमारा परमेश्र है और जीवन भर वह हमारी अगवाई करता रहता है आज सुबे सुने हुए आश्चित गवाईयों के लिए मैं प्रभु के धन्यवाद देता हूं प्रिये बहन की गवाईय से मैं बहुत आनंदित हुआ परमेश्र के साथ का हुव गहरा विश्वास और चाहे कितनी भी विपरीत परिस्तितिया क्यों न आ जाए वह विश्वास परियापत है हमें उससे बाहर निकालने के लिए और योगनारची सुसमाचार उसके सोलवे ध्याई के 33 पद में हम देखते है इश्व मसिने का संसार में तुमें कलेश होता है परन्तु ठाडस बांदू मैंने संसार को जीत लिया है प्रियों में और आप एक ऐसे प्रभू के पीछे है जिसने जय को पाया है और प्रियों येदी हमारा नायक हमारा प्रभू जय पाया हुआ है तो में और आप पराजय में नहीं रह सकते है और जब इस संसार में रहते है ये शरीर में हो सकता है बिमारी आजाए हो सकता है परिश्यानी आजाए मृत्यू आजाए पीडाए आजाए ये सब आ सकता है प्रिया सखोद्री ओर पिच्ट पवले यंदू अन्नालु आवनिल उरच्च विश्वसिपान घड़ी बुंडंगिल येदू मखाम आरिये ये मरिगड़ कुआन दैवत इंड़ करत्त ने शक्क दियूंड़ लेकिन जैसे प्रिया बहन ने बताया जीवन की हर विप्रीत परिस्थिती के बीच में प्रभू पर भरोसा रखकर द्रिड़ता के साथ में खड़े रहने के लिए में और आप तयार हो जाए तो कैसी भी महामारी क्यों नहो उसमें से हमारा परमेशर हमें बाहर निकालेगा प्रिया सब्सक्राइब ने जब उसके वाही को बताया तो मैं याद कर रहा था कैसे हमारी सेवकाई के अंदर प्रभू ने कैयों के जीवन के अंदर अद्बत कारियों को किया कैयों के अंदर बिमारी के अंदर से लोगों को प्रभू ने कैसे बाहर निकाला उन बातों को म और के अंदर शुर्णूर के पास में एक जगे में जब एक सभाहम आयुजित कर रहे थे और एक माता अपनी तेरा साल की बेटी के साथ में एकरी परिवार से थे वे प्राथना करवाने के लिए हमारे पास लेकर आए और मैंने सोचा हो सकता है बुमार होगी बच्ची या और कोई चोटी मुटी समस्या होगी पढ़ती नहीं होगी ऐसा कोई विशे होगा जिसके लिए प्राथना करवाने के लिए लेकर आये है लेकिन जब मैंने उस मा से पूछा उस बहन से पूछा कि आपकी बेटी को क्या समस्या है लेकिन जैसे ही उस मा ने अपनी बेटी की बिमारी के बारें बताया हम डर गए तेरा साल की वो बेटी उसको ब्लड कैंसर की बिमारी थी डॉक्टर्स ने हाथ छोड़ दिया था लेकिन वो मा बड़ी ही इच्छा के साथ में कि ये बेटी चंगी हो जाए हमारे पास में उसे लेकर आये और हमारी सेवकाई के अंदर का पहला अनुभव है दिल में थोड़ा डर भी था लेकिन हम जितने प्रभु के दास लोग थे हम लोगने मिलकर उस बच्चे के उपर अपने हाथ को रखा विश्वास के साथ में प्रार्थना किया आसुओं के साथ में उस बेटी के लिए निवेदन किया और उस रात के सभा के बाद में हम वापस अपने घर आ गए लेकिन अगले दिन उस कलिस्या के पासबार ने हमें फोन करके बोला कि यहां पर एक बहुत बड़ी ख़बर फैल गई है यंगल वियारी चूस विशेश विरोधी लाल वेल संभविच्च दानों भायनों और हमें लगा कि कहीं कोई विरोधी लोग तो गलत बात तो नहीं फैला रहे है हमने पूछा क्या हुआ और उनने का कि वो जो बेटी जो बिमार थी उसे प्रभू ने चंगा कर दिया है और वो पूरी रिती से ठीक हो गई अगले दिन अस्पताल में जाकर जब उस बेटी को जाचा तो कैंसर के कोई सिंटम्स उसके जीवन में नहीं थे पूरी रिती से उबेटी चंगी होगा है लोगों के बीच में एक आश्यर का कारण वो बन गया अज की सुबह मैं कहना चाहूंगा जिस प्रभू की हम सेवा करते है ना केवल वापके सिर्धर को ठीक कर सकता है लेकिन चाहे कितनी भी बड़ी बिमारी क्योनो हो उसको भी वो ठीक करने की सामर्त रखने वाला पर मेश्यर है और उसके बाद तीन साल तक हम उस थान पे बार बार जाते रहे जब भी हम आपर जाते उस घर मेजा के उस बेटी से मिला काथ तर्भू करने लगी और अन्य चीजों के अंदर वह आपने आपको इन्वोल करने लगी जानी कारिय वड़ परन्ज दंदन जोधिचाल वरु साच्च्य मत्वरु साच्यते उलवाकनु नवरु आलन दे वरी विश्वास वड़ जीवदत्त्तिन द्याने फवं केलकुम बोल और मैंने ये गवाही क्यों बोली क्योंकि एक गवाही दूसरी गवाही को उत्पन्य करती है और इस प्रकार की गवाही हमारे अंदर एक नया उत्सा प्रदान करना है कि हमारा परमेशर जिसकी हम सेवा करते है वो हमारे जीवन में अद्भुत्कारियों को करने वाला परमे और आपका परमेशर वो प्रभू है जिसने वाइदा किया है मैं जगत के अंत तक तुम्हारे साथ में हूँ और जिसने वाइदा किया है वो कभी भी हमें छोड़ कर नहीं जाएगा और आज के वच्छन मनन के लिए मैं आपका ध्यान पुराने नियम में न्याईयों की पुष्थतक पहला अध्या है और उसका पंद्रवापद मुझे आशिरवात दे जब तु ने मुझे दखिन देश दिया है तो जल के सोते भी दे इस प्रकार कालेव ने उसको ऊपर और नीचे के दोनों सोते दे दिये और पुराणे नियम के अंदर न्याईयों की पुस्तक के अंदर इस भाग को हम देखते उसके पहले ध्याय के अंदर और पुराणे नियाईयों की पुस्तक के अंदर इस राइली इतिहास के अंदर के अलग अलग जो हम घटना करमों को जो इसराइलियों के साथ में हुए उसका वर्नन हम पाते हैं विस्रे मेरन पुरपपट्ट इसराइल जनम नाल्पद वर्षं कोंड़ मरुभू यात्र गडिच कनालील प्रवेश चुआ और गुलामी में रहने वाली एक प्रजा को परमेशर ने चुटकारा प्रदान किया मिस्र से चुटकारा पाने के बाद में 40 साल मरुभूमी में गुमते गुमते प्रतिग्या के हुए देश के नर इन लोगों ने प्रवेश किया और इसराइली लोग प्रतिग्या के हुए देश में कनान में प्रवेश करने के बाद जब तक प्रभू ने उनको राजा नहीं दिया उस समय तक के जो घटना करमों को हम न्याईयों की पुस्तग में बाते हैं और इस न्याईयों के पुष्टक में कई न्याईयों के बारे में बताया गया है लेकिन यहाँ पर इस पहले अध्याय में एक परिवार के बारे में बताया गया है और यहां पर हम देखते हैं कालेब नाम के ग्विट्ती उसकी बेटी अक्सा के बारे में और कालेब के बारे में यहुशु की पुस्तक में और गिंती की पुस्तक में हम पाते हैं और मुसा ने जब कनान देश का भेद लेने के लिए बारा भेदियों को भेजा था उनमें से एक था कालेब और कालेब के बारे में प्रभू ने स्वेंग वाही दी है कि वो परमेश्वर के करीब रहने वाला एक विक्ती था और गिंती चोदा उसके चोईस के अंदर हम देखते हैं कि यहुआ परमेश्वर कालेब के बारे में गवाही को देता है और हम देखते हैं यहुष्व के नेतरत्र में इस्राइल को जब कनान देश अलग अलग बटवारा करके दिया गया ऐसे समयों में कालेब ने यहुष्व से कहा कि हेब्रोन का पहार तु मुझे देना और पिच्यासी साल का वो वृद्ध कालेब यहुष्व से कहता है कि हेब्रोन का पहार तु मुझे देना मैं उस पर कपजा करूंगा यहुष्व चोदा उसके आठवे पद में आप उस बात को देख पाते है हेब्रोन माले चोदिच्पल योष्व अधु माडिच्च्यु कारनम 85 वाइस्टोल वृद्धन हेब्रोन माले पिडिचटगउ असाथ्यमाण और हम देखते हैं कि जब कालेब ने उस मांग को यहोशु के समुख रखा मांशिक दृष्टी से वो थोड़ा कठिन था क्योंकि कालेब वृद्ध हो चुका था और एक वृद्ध वेक्ति कैसे उस राज्य को या उस पहाड को अपने अधिनता में कर सका है और यहोशु की पद्ध बुस्तक उसके चोदुवे अध्याई में आप देखते हैं कि उस पहाड के उपर अराक वन्शी लोग अर्थाद बड़े दानवाकार लोग रहा करते थे ऐसा हम वहापर पाते हैं अधुवंड आने योशुवाम अडिच्च देनाल योशुवेड कालेब परहनो जानन नियम उरिपोल दैवत्य सेविपान अल्लेंगिल कनान उट्ट नोकान अरंगि थीरिचपोल अधे जनमल्लाम उडवन वत्तवेरियूम अधे नगट्टीवायम अरवड़ी परहन पोल और हम देखते हैं कि यहोशुव से कालेब कहता है कि जब हम देश का बेद लेने के ले गए थे और जब हम वापस आये थे अंध हमें से दस लोग नकारात्मक बात कह रहे थे लेकिन हमने कहा था कि प्रभु हमको यह देश प्रदान करेगा और वो वाइदा मेरे जीवन में इसलिए वो स्थान में लेकर और जिस थान पर तु पैर रखेगा वो स्थान में तुझे प्रदान करूंगा और अधुए अधुट इवड़ा कालेब योशुव वाइदा में नाल्पद वाइस लाड़ नमल पोएदा यहनाल इन्न यह क्या यन्बत्यांच वाइस उंड़ और यहोशु की पुस्तक उसके चोद्वे अध्याए उसके दस्वे पत्से अब इसी देखो वहाँ वो यहोशु की कालेब कहता है यहुवा ने जब मूसा से ये वच्चन कहा था तब से 45 वर्ष हो चुके हैं जिनमें इसराइली जंगल में गुमते फिरते रहे उनमें यह हुआ ने अपने कहने के अनुसार मुझे जीवित रखा है और अब में पचांसी वर्ष का हुँ अभागत न और दूद परजियान मुन्नोट पर नहां ग्रेक्ट नो प्रियम लवरे इमखा दैवत्तल विश्योसिक न विखदी चरुप माया आलम प्राय माया आलम यंबत् प्रियों आज उस पद्ध से एक संदेश में आप तक पहुंचाना चाहूंगा यदि प्रभू का वाइदा आपके जीवन में है आपकी उम्र चाहे कम है या आपकी उम्र काफी हो चुकी है उससे कोई फर्क नहीं पड़ता क्योंकि यदि प्रभू ने वाइदा आपके जी प्रियों आप चाहे जवान हो सकते आप छोटे हो सकते आप बिमार हो सकते आप कम जोर हो सकते लेकिन यदि प्रभू का वाइदा आपके लिए प्रभू की सामर्थ आपके साथ में है आप उस बल के द्वारा आप खड़े हो जाओगे आप उन्प्रतिग्याओं के अपने जीवन के अंदर पूरा होते हुए देखने पाओगे और आप भजनकार के स्वार कह पाओगे मेरे परमेशर की सहायता से मैं शहर पना को लांग प्रमेशर की सहायता से मेरे परमेशर मुझे बल देने के कारण मैं दिवारों को लांग दूँगा या अस संभव बातों को मैं संभव करूँगा ऐसी एक गवाही मेरे और आपकी प्रभू देगा और हम देखते हैं जब उस बात को सुनता है यशु कालेप को वह पहाड उसको और 西 Pls पूरे पहाड का कुछ भाग उसने ले लिया अधरी सब्सक्चुल्ष मेरे उसके पूरे पहाड को उसके बात में पूरनमउय यारे पिडिचेडिक मो आवन ना पागले में और उसके बाद में कालेव ने इस प्रकार से कहा कि जो इस पूरे पहाड को अपने अधीनता में कर लेगा उसके साथ में मेरी बेटी का में विवाह कर दूँगा और हम देखते हैं कि जन्याईयों की पुस्तक पहले ध्याई के अंदर आविस्तार सुन बातों को समझ पाओगे कि उत्मियल नामक एक विक्ती ने उस पहाड को अपने कपजे में कर लिया और हम देखते हैं जैसा कालेब ने कहा था वैसे अपनी बेटी अक्सा का विवाह उसने उत्मियल के साथ में कर दिया और जो घट्नाकरम हम यहाँ पर देख रहे हैं उस विवाह के पश्चाद कालेब की बेटी अक्सा अपने पिता के पास में आ रही है और पिता से बातशीत करने का वर्नन हम यहाँ देखते हैं और हम देखते हैं कि वह अपने पती से कहते हैं कि पिता के पास में आकर एक आशिश उससे मांगना है और कहते हैं कि हमें कुछ बाते और पिता से मांगना है और हम देखते हैं उसके चोधु आपद में जब वह उत्नियल के पास आई तब उसने उसको अपने पिता से कुछ भूमी मांगने को भारा फिर वह अपने गदे पर से उत्री तब कालेब ने उससे पूछा तू क्या चाहती है और हम देखते हैं कि चोधु आपद के अंदर जब पिता के पास में आ रही है उसकी चाहती की मैं पिता से कुछ भूमी मांगू लेकिन जब पिता उससे पूछ रहा है कि तू क्या चाहती है हम देखते हैं उसका सवाल बदल जाता है और पंदरवे पद में वह उससे बोली मुझे आशिरवादे जब तूने मुझे दखिन देश या दक्षिनी देश दिया है दक्षिनी देश पहाडी देश ता जहाँ पर पानी नहीं था तो वह कहरी है कि तो जल के सोते भी दे अर्थार भूमी तूने दी है मुझे जल के सोते भी चाहिए ताकि ये भूमी सिंचित हो जाए प्रियमों लबर जुन्दीजिनों की आठ्सा यत्रमं नंडथरमा बरे अवल को बूमीयम् सवत्थक्लूं गोड़ु यह अवल आगरिविच्च वनन दु वैलान कि रिष्ची वयान वर वैलूड़ बेन वनन वुल वर रह उहुँँँँँँँँँँँँँँँँँँ जल के सोते मांग रही है और उसने का तूने मुझे दक्षिन देश दे दिया है और दक्षिनी देश की खासियत क्या है वह सूखी भूमी है और वहाँ पर गरम हवाय चलने वाला प्रदेश है और वह बंजर भूमी है और वहाँ पर खेती नहीं हो सकती और वहाँ पर जिस बात की जुर्रों थे वहे जल का सोता और वह के रहे है मुझे जल का सोता चाहिए तेक्के देशत्ते कुरुचिनाम कूटदलाय परड़ी किम बोल यशया प्रवाजय कंड़ पुस्टक मुपदाम थ्यायम अधिन्दे आनाम वाक्यम भाईकि मुल्मक मनसरा खुवन कड़ियन्दू और यशया नभी किम उस्तक उसका तीस्वाध्या है और उसके चट्टे पदि के अंदर दक्खिन देश के विशय में आप पासकते यशया तीस उसका चट्टा पद अधि मले आलतिल जानवाईकिन्दू तेक्के देशत्तिले मुर्गंगले कुरुच उल्ल प्रवाजगम सिम्ही केसरी अनली परक्न अधनिसर्पम यन्निवा वरिददाई कस्टों क्लेश्य मुल्ल देशत्त गूड़ि और तीस का छे में लिखा यशया तीस का छे दखिन देश के पशूओं के विशे भारी वचन वे अपनी धन संपती को जवान गदों की पीट पर अपने खजानों को उंटों के कूबडों पर लादे हुए संकट और सकेती के देश में होकर जहां सिह और सिहनी नाग और उड अपने वाले तेज विश्दर सर्प रहते हैं उन लोगों के पास जा रहे हैं जिन से उनको लाब न होगा और दूसरे शब्दों में दखिन देश एक ऐसा भुभाग है जहां पर आराम से रहा नहीं जा सकता आप देखे अक्सा को उसके पिता ने वदक्षिनी भाग दिया उसको उसमें कोई शिकायत नहीं है लेकिन वह कह रही है कि मुझे वहाँ पर रहना है तो मुझे जल का सोता चाहिए आप मुझे जल का सोता दीजे ताकि उस बंजर भूमी पर मैं जीवन में तीत कर सकता अधे वन्यमर्गंगलूं कुरूर जन्दकलूं अधो डप्पम वरंड देश्वमाईरी कि ना प्रदेशत पार्खुआन यनिक्के नीरुर्वई इल्ला अध बट्र दिल्ला और वह कह रहे है कि उस थान पर जहां पर विशेले जानवर रहते हैं बंजर भूमी है वहां पर रहना है तो जल का सोता हो ना निवारी है और हम देखते कि अक्सा उस भूमी के बंजर पन के सामने वह शांत नहीं रह रही है वह क्या चाह रही अपने पिता से कि मुझे जल का सोता तू पलब्द कर दे ताकि इस भूमी के बंजर पन को मैं हटा सकू और यहां पर इसे फल्वंत में बना सकू अज की सुबह कितने लोग कहेंगे जिस थान पर मैं रहता हूँ वह एक बंजर भूमी है वहाँ पर लोग प्रभू के पास में नहीं आ रहे है कई प्रकार के विरोध है कई प्रकार की समस्या है लेकिन उन विप्रीद परिस्तित्यों के बीच में बने रहने के लिए प्रभू तेरी योजना को पूरा करने के लिए तेरी सहायता का हाथ मुझे चाहिए उस जल के सोते की मुझे जरुत है कितने लोग आज की सुबह प् डिद्द है यह निवा बसक्ता है आप काफी समयों से प्राठ्थना कर रहे हैं लेकिन आपके जीवन की बंजरता जा नहीं रही आपके जीवन का शूखापन जा नहीं रहा तो प्रीयों आज की सुबे प्रभू कहता है कि आपके पिता से आप मांगना आरम कीजिए पिता मुझे वो जल का सोता दीजिए ताकि ये बंजरपन हट जाए और एक जाओ पर एक फल्वंतिता यहाँ पर प्रकट हो जाए और आप देखे जब मैं जल के सोते की बात यहाँ पर कही गई है उसे आप शब्दिक तोर पे आपको नहीं लेना है कि कोई कनाल खोदने की या कुवा खोदने की या नल का कनेक्शन लेने की बात यहाँ पर नहीं हो रही और यहाँ पर जो जल का सोता है पवित्र आत्मा को प्रकट करता है और यह पवित्रात्मा की जो नदी इस प्रत्वी से उत्पन नहीं हो रही और यह पवित्रात्मा की नदी परमेशर के सिहासन से आरंब होती है और यह सकेल 47 उसके पहले ध्याई में प्रकाश इत्वा के 22 उसके पहले ध्याई में आप देख सकते है यह जो जीवन के जल की नदी है यह पवित्रात्मा की नदी है इसका उद्बवस्त्रोत क्या है उसके बारे में आप वहाँ पर देख सकते है और यह स्केल जब उस दर्शन को देखता है वो कहता है कि परमेशर के सिहासन के दखनी भाग्जे पसीज पसीज कर जल बह रहा है और वो नदी दक्षिन की ओर बह रही है और प्रकाशित्वा की बाइस के अंदर देखते है कि मेमने के सिहासन के सम्मुख से बिलोर की नाई एक नदी बह रही है और यह स्केल देख रहा है कि मंदिर की देवडी से पानी पसीज पसीज कर बह रहा है लेकिन यूहन आप्रकाशित्वा के बाइस की अध्याय में देखता है वो लिखता है मुझे बिलोर की सी जलकती हुई जीवन के जलकी नदी दिखाई दी जो परमेशर और मेमने के सिहासन से निकल कर नगर की सडकों के बीच बीच बहती थी और प्रियो ये नदी जहां जहां बहती है वहाँ पर जीवन का संचार होता है मृत्यू जाती है और जीवन प्रवाहित होता है और वही कारण है कि अक्सा उसे उसके पिता ने दक्षनी भाग दिया सूखा भाग था उस भाग के ले उसे कोई शिकायत नहीं लेकिन वह कह रही है मुझे उस दक्षनी शेत्र में रहना है तो मुझे जलका सोता भी चाहिए और वह पिता से जलका सोता मांग रही है अचकी सुबह कितने लोग प्रार्त्तना करने के लिए तयार है मेरे जीवन की विप्रीद परिस्तितियों के बीच में प्रहू तेरे जीवन की जल की नदी को तु प्रवाहित कर ताकि उस जीवन की जल की नदी के अंदर मैं आगे बढ़ सकू और मेरे जीवन के बंजरपन को उपजाव पन के अंदर उपांतरित होते हुए मैं देख सकू इए नीर अलवा यंदे यंदे जीवदत्तिम्द स्चिदीक्यम आठ्चम वरित्थुम् नमडे रूब नमकोरी रुवांधरम वरित्थुम् मात्रमल कट्टंगल सहिक्क्युवानल दैयो करम दमडेलपकरिम् और प्रियों जीवद्थुम् ना केकल हमारी स्थिवयों को रुपांत्रित करेगी ना केकल हमें पलवंत करेगी लेकिन वह हमारी पीडियों के लिए आशिश का मूल बनने जा रही है और वो जीवद्थुम् जल की नदी के द्वारा एक सरवदा का जीवन आप अनुभव कर पाऊगी और प्रियो यदि ये नदी आपके जीवन में से होकर प्रवाहित हुई है वो आपको हिम्मत देगा आपको हियाओ देगा कि आपने जो अनुभव किया है जो उद्धार का अनुभव आपने पाया है जिस प्रभू ने आपको बचाया है उस प्रभू के बारे में अन्य लोगों को बताने के लिए एक हियाओ ये नदी आपको ब्रदाण करती है और प्रभी ईश्य बसी के चेलों में से एक था पत्रस और अधिक विस्तार में मैं भी उसोर नहीं जाना चाहूंगा और हम देखते हैं कि जिस राद ईश्य को पकड़वाया गया सारे चेले तितर भी तर हो गया ईश्य का साथ देने के लिए एक भी चेला वहा नहीं था और हम देखते हैं पत्रस ईश्य ने कहा था जो आज मुर्गा बांग देने से पहले तु तीन बार मेरा इंकार करेगा लेकिन हम देखते हैं पत्रस केता है कि मेरा प्राण भी देना पड़ जाए तो भी मैं तुझे इंकार नहीं करूँगा लेकिन हम देखते हैं कि जब पिलातु उसके सामने ईश्यू के साथ में प्रश्णोतर किया जा रहा था उस समय पत्रस बाहर जो लोग आग सेक रहे थे उनके पास में जाकर खड़ा हो गया और वहाँ पर जब लोगों ने का तू भी उसके साथ वाला जैसा लगता है और वहाँ पर हम देखते हैं कि दासी लड़की आकर कहते हैं तू इश्यू के साथ वाला है लेकिन हम देखते हैं कि पत्रस वहाँ परीष शुकाइन कार करता है और वह गलत बोलता है और वह कहता है कि मैं उस विक्ती को जानता ही नहीं मेरा उससे को लेना देना ही नहीं लेकिन पेड़तों के कारे दूसरे अध्याय में पत्रस का एक अगला चहरा हम देखते हैं वहाँ पर 120 लोग उस उपरी अटारी में फवित्रात्मा के लिए प्रार्थना कर रहे थे और पिंते कुस के दिर हम देखते हैं बड़ी आंधी की नाई पवित्रात्मा उनके उपर उतराया और वे लोग भष्यद्वानी करने लगे और वे अन्यने भाष्या में बादचीत करने लगे और आस पास एक बड़ी भीड वहाँ परेक्तरित हो गई और लोग कहने लगे कि ये हमारी भाष्या कैसे बोल रहे है कुछ लोगों ने कहा कि ये तो नशे में है और नशे की कारणी ऐसा बोल रहे है लेकिन हम देखते है कि उस माहोल में पत्रस बाकी गयरा के साथ में उट खड़ा हुआ और हिया हुआ के साथ में हुआ कहने लगा देखते हैं पत्रस जो एक स्त्री के सामने जिसने ईश्यू का इंकार किया था वही पत्रस जब पिंत्रिकूस के दिन पवित्रात्मा का वप्तिस्मा पाता है पवित्रात्मा की सामर्थ को पाने के बाद में उस भीड के सामने वो खड़ा होकर कहता है जिस ईश्यू को तुमने क्रूस पर चड़ाया उसे प्रभू ने मृत्यकों में से जिलाया और प्रियों जब ये उपर का सोता पवित्रात्मा का सामर्थ आपके उपर आजाएगा आपके जीवन में बदलावा जाएगा आपकी गवाही में बदलावा जाएगा आपके मुख से निकलने वाले वच्छन के अंदर बदल आवा जाएगा प्रियों केवल यहाँ पर आकर बैठ कर जाने से कोई लाब नहीं होगा आप अपने आपको विश्वासी कहकर गुमने से भी कोई लाब नहीं होगा आप शरीर में सब चीजों को करते रहोगे लेकिन जब तक पवित्रात्मा का बप्तिस्मा आपके जीवन में नहीं आएगा पवित्रात्मा का सामर्त आपके जीवन में नहीं आएगा आत्मिक शेत्र में जैवंतिता में आप आगे नहीं बढ़ पाओगे प्रियों जब तक पवित्रात्मा का सामर्थ मुझपर और आपपर नहीं आएगा इंडिनों में विप्रीत परिस्तित्यों में हम खड़े नहीं रह पाएंगे हम जाई को हासिल नहीं कर पाएंगे और हम देखते हैं पुराणे में सकरिया नभी की पुस्तक में यहुँ आपर मेश्र केता हैं यह पहाड तू सम्तल हो जाएगा इंड़ परन्याल अपिशेगं प्राविच्चोर भत्तंड मुंबिल और पर्वतत्तिन निलपान गढ़ियतिल ला अदेखतरवलिय पर्दिगूरत्तल भर्मदमायालूं अदु पोडियाई मारूं अदु अदेवरूं अदे निसारमाया पोडियाई मारूं और प्रभुका आत्मा वहाँ पर क्या कह रहा है कि एक अभिशेग पाए हुए वेक्ति के सामने चाहे कितनी भी विपरीत परिस्तितियों के समान पहाड इनुवा परिस्तितिया क्यों ना आ जाए लेकिन उस अभिशेग के कारण वो पहाड समतल हो जाएगा और अभिशेग उस वेक्ति के जीवन के अंदर रास्तों को खोल देगा और प्रियों मेरे और आपके प्रार्थना जीवन में सबसे महत्पोन विशे जिसके लवे प्रार्थना करना है वहे प्रभू तु मुझे जीवन के जल का सोता तु प्रदान कर तेरी पवित्रात्मा की सामर्त को तु मेरे जीवन में प्रदान कर इप अभुषेगतन शक्किदिया निल निलुम् अगे उंदंगिल निच्छे माहिट्टुम् इकान नमखामारी एक कंड नम भैपड़गे इल्ला अधिने थरन जयवान, ओवरकम जयवान, अधिने जैच्च कीड़ डखुआन, नमडवेल अधिने पगर नरीकिन वरियोरी श पाएगे, उस पर हम जय पा सकेंगे, और आगे जय वन्तिता में, हम आगे बढ़ पाएगे, अभिशक्तन चलन न देशत, अदुद मरंड़ दा समाहिर न आलम, अभिशक्तन अवड़ा काल वेकिन देंगल, अधने पलबुट्र मुलदा की मात्वान, आवने अमने शक्रिय प्रियो यदी में और आप अभिशेक्ट पाई वेकिती है, चाहे कितनी भी बंजर भूमी क्यों न हो, चाहे कितना भी नकारात्मक माहूल क्यों न हो, आपके उपर जो अभिशेक है, उस अभिशेक में, जब आप उस ठान पे कदम रखेंगे, वहां का बंजर पंचला जाएगी, और आपके उपर क्या भी शेक के द्वारा, उस कदम के द्वारा स्थितियारू पांद्रित हो जाएगी, प्रात्षि चेटम, प्रात्षि चेटम, जीवदत्तिंदे पर चलक, परतियेगा और विशे अंगलक, इन नम मारे बड़ी लेचे टिलेंगल, इन वगलक के शब्दों को जरा हम परके हम किसके लिए प्रात्षि चेटम, प्रियों, हम लोगों को प्रभू से चाहर होंगे, प्रभूतु लोगों को भेज, लेकि निदी रास्ते नहीं खुल रहे, आज एक और बार अपने आपको प्रभू के समुख परक कर देखे आज एक सवाल अपने आपसे पूछे, क्या मैंने पवित्रात्मा का बप्तिस्मा पाया है, क्या पवित्रात्मा का सामत मेरे अंदर है, हो सकता है एक बार आपने निभाश्या पाया होगा, आज आपने आपसे सवाल पूछे, आज आपकी स्थिति क्या है, आपने उस बात क तो कहां तक बढ़ाया है। आपको पवित्रात्मा का सामर्चाये पवित्रात्मा का अपको पाना है जब तक वो सामर्थ आप में नहीं आएगा आप प्रभु के आशिशों का नुभाव नहीं कर पाएंगे। आपको पवित्रात्मा के लिए बड़ी चाहत के साथ में प्रार्थना कर रहे थे। इस समंदिरत्यल नुएरन विर्द प्रवाखंगल पोले निंडियाल्प प्रवाखंगल नमेल उड़िके निल्लेंगिल न्यान इवड़न नन फोगई इल्ले प्रैसनलोड। और वह कह रहा है कि जिस प्रकार से समंद्र की लहरों की गर्जना आ रही है ऐसे अवस्था के अंदर प्रभू तेरी आत्मा की सामर्थ को यदि तू मुझे प्रदान नहीं करेगा मैं यहां से वापत जाने को तयार नहीं हूँ। और वह कहने लगा प्रभू जिस प्रकार से लहरे गर्जना के साथ में आ रही है इसी रीती से उससे बढ़कर यदि आपकी आत्मा की सामर्ताब मेरे जीवन में नहीं उंडेलोगे मैं इस वापत जान को छोड़ने के लिए तयार नहीं हूँ। ऐसा वापर्भु का दास प्राक्त्रा करने लगा। आज कितने लोगे जो कहNTे जब तक ये पवित्र आत्मा का सामर्त मेरे जीवन में नहीं आए मैं इस ठान को छोड़ूंगा नहीं। आज कितने लोग एक नर्ना इसरीती से लेने को तयार है। आत्मा का सामर चाहिए। एक छोटे बच्चे के समान जब तक आप मुझे आपकी सामर से नहीं भरोगे। मैं इस ठान को छोड़ने को तयार नहीं हूँ। प्रभू के सामर के लिए एक कहरी चाहत आज की सुबह पुद्रात्मा मेर आपके अंदर देना चाहता है। प्रियों हमारे आसुओं को नजरंद आज करके जाने वाला नहीं है हमारा परमेश्य। आसुओं के साथ में एक टूटे मन के साथ में यदि हम प्रभू को पुकारेंगी तो वह निश्य अपनी पवित्रात्मा से वह मुझे और आपको भरेगा। वह सामर्थ मेरे आपके जीवन में प्रदान करेंगा। मुझे चुटी नहीं मिल रही थी तो मैं उस कारण से सभा में आ नहीं पा रहा था। और बड़े दुख्य साथ में बैठा हुआ था क्योंकि मेरे अंडर पवित्रात्म मुझे बाद कर रहा था प्रभू की आत्मा के बप्ति उसमें के लिए। आँगने प्रार्तिन अड़ी बाद में लंच के समय में साइकल चला कर नू कोलनी में जो पोस्ट ओफिस्ट पोस्ट ओफिस्ट से में बजार में हम जा रहे ते वहां पर हम गए और उसमें प्रार्तना चल रही थी प्रार्तना समाप्त होने वाली थी नात संगडत वो यहवड़ मुट्ट मड़की और जैसे में बहाँ पर गुट्नेटे के परमेश्र की आग मेरे उपर उतर आई आ पर जो पवित्रात्मा का सामत मेरे अंदर बना रहा मेरी जीवन यात्रा के सारे उतार चड़ाओं के अंदर सारे केलेपन में सारी समस्याओं के बीच में वो सामत मुझे बढाता रहा और वो सामत मुझे यहां तक लिये चलता रहा मेरे जीवन में ऐसी कई हाल आते हाई जहां पर मुझे लगा अब जीने का कोई बतलम नहीं है मैं अपने आपको समाब्त कर लूँ ऐसा भी मैंने सोचा था लेकिन स्वर्के परमेशर का हाथ मुझे थामता रहा और वो परमेशर मुझे बल देता रहा जीवन प्रदान करता रहा और मुझे आगे बढ़ाता रहा उसका जीवन रूप पांतरित हो जाएगा और प्रभू की महिमा उसके द्वारा प्रकट होने लग जाएगी प्रियों यह जो पवित्रात्मा का सामत्चm अवने जीवन में आता है हमारे एस्वो भाव को रूप पांतरित कर देता है हो सकता चोरी करने वाला विक्ती होगा हो सकता गलजी वन जीने वाला विक्ती होगा लेकिन पवित्रात्मा का सामर्थ उस विक्ती को रूपांतरीत करते दा है और उसके अंदर से प्रभू की महिमा को परमेश्य प्रकेट करवाता है आज की सुबहे आपके विश्वास को बढ़ाने के लिए एक और रूदाहरन बोल कर मैं अपनी बात को बंद करना चाहूंगा और मेरे साथ पेस से वकाई में एक प्रभू कादास था जो गरीप परिवार से आता था कातलिक प्रिश्भूमी से आया हुआ प्रभू कादास उनकी दो बेटियां उनके भाई लोग आस पास में रहते थी और उनके रिष्टेदार बाहर थे धन कमा रहे थे अच्छी रीती से जीवन व्यापन कर रहे थे और यह जो प्रभू कादास इंके बच्चों को पढ़ाने के लिए उसके पास धन नहीं रास्ते नहीं आसु बहा कर वो प्यार्थना करने लगा खुण्जिंगल उरंगंबोल अपने दालेक्य मुगले चन्दिर इन्दकोंड़ मुट्टु गुत्ती दैवतोड खारियान दुड़ंगी देखत्तन काणद इरुगंड़ंगे खुण्जिंगल अपनों खत्तवी उनित रिट्टे अवर रात्र इलेल नट्टी उनरिवान दुड़ंगी और आप देखे प्रभू ने उस विक्ति की प्रात्राओं को सुना उनके बच्चों के बन पढ़ाई के लिए प्रभू ने खोल दिया और उन्न दिग्रिया प्रभू ने उनको प्रदान की उनके परिवार में सबसे अधिक पढ़ाई करने के लिए प्रभूने उस्प्रवु के दास के बच्चोंके जीवार नाउस सर्दू प्रभूने अद्भु तरीके से उस परिवार में खारी किया उन बच्चों को प्रभूने रास्तों को खोला उनके पूरे परिवार में इन बच्चों को प्रभूने आगे बढ़ाया और एक बच्चाज प्रभू की सेवकाई में है और एक बाहर भी देश में रह रहा है और प्रभुके आशिशों को वेनु भाव कर पा रहे हैं प्रियकरत्रदास रंडवर्ट शंगल कुम्पेदे इवसन रिचार कर पत्त दो साल पहले उस प्रभुके दास कि मृत्ती हुए या परज़ यह नीर अरवद इनलेक वन्हाल इनलेक वन्हाल इनले तालमरे वड़े रिव अंगलिन वरयत है यह नीर अरवद इनलेक वन्हाल इनल्पच वोड़े खामा नींडशंद दीवड़े अवस्त के दयवतिया समरे थी दैसत निने मानिक दयमान प्रेश्चार आशिवा सुबह आप कह रहे कि मेरे बच्चे पढ़ाई नहीं कर रहे उनका क्या होगा आप छ अच्चरियं गूर मार इनले कुडुमत्य दैयं देस तु यर्थ गतन्न जैयं प्रेशन लोग आश्चर चकित हो जाए उस तर्थ तक प्रभु आपके परिवार को बढ़ाएगा और उससे बसाएगा और प्रियो आपके जीवन में कित्री भी नकारात्म का वस्ताय क्यों नहो बिमारी का माहोल होगा विप्रीथ परिस्तिया होगी लेकिन उन्वे प्रियो परिस्तियों के मद्ध में पवित्रात्मा की सामस की चाहत रखिये उस जीवन के जलके सोते के ले प्रार्त्रा कीजे और वो जीवन के जलका सोता जब आप में से होकर प्रवाईत होगा ना के वल आपके अवस्ताय बदलेगी लेकिन आप के द्वारा आपका वो इलाका रूप पांदरित हो जाएगा और लोग प्रभु की महिमा आप में देखने पाएंगी लेकिन आपका रूप प्रभु की महिमा आपका रूप प्रभु के द्वारा जयवंतिता को हमारे विक्तिक जीवन में पारिवारिक जीवन में सेवकाई के शेत्र में हम निरंतर अरुभु करते रहे और प्रियो सांसारी कावशकताव के लें प्रार्थना करते हैं लेकिन उससे बढ़कर आत्मिक बातों के लिए प्रार्थना करना आरब करे जिस रिती से अकसा ने कहा कि भूमी नहीं लेकिन मुझे जल के सोता चाहिए क्योंकि जल का सोता आपको मिल जाएगा आपकी भूमी भले कितनी भी बंजर क्यों नहों वह भूमी उपजाओ हो जाएगी स्थित्यारू पांत्रित हो जाएगी आज की सुमेह मुझे सुन्ने वाले प्रियों हमें अन्य बातों से बढ़कर आत्मा की सामर्त के लिए इंद्रों में में प्रार्त्रा करना है आए नम्में देयों बच्चरिके लिए उशर भूमील आनंगिलू अधे बड़न नेर्थे करता वुर्दास नोर्पचे लोल यन्नाल निन्नोड कुड़ इरिक्युआ और स्वर्कतिल नयमाय चेट्टूंट है आवल नीरुरवया आए निलेको नूटिकट है अधु नीरुर और मुझे सुने वाले प्रियों इस बंजर भूमी के अंदर जब रभू ने मुझे और आपको रखा है हमात्मा की सामर्थ को मांगे उस जलके सोते को हम मांगे और वो जलका सोता जब हम में से बहेगा नके वल हम आशिश का कारण मनेंगे नके वल हमारा परिवार आशिश को पाएगी पीडिया पर मेश्र की महिमा को देखेगी और प्रभू के नए कारियों को उपनुत कारियों को आपके जीवन काल में पूरा होते हुए देख पाऊगी जबाकल को विरावंगुरी क्यों पोगिया मेरे शब्दों को में विराम देना चाहूं अब्ड़ा करें आई अपनी आंखों को हम बंद करें अजेट बजन में समर्पी किया है सुने आपको अच्छा के समान प्रात्थना करने के लिए जीवन के अंदर समस्याओं में चुनोतियों में ऊकर गुढरने वाले लोग क्या प्रभू के समुख के को और बार अपने आपको सौंपने के यह जीवन दी नीरो वहाई परिये पड़ाता हार इंगल बुड़ उंडगल इन बगल देवतन बरी शुद्धालमा उने बुड़ इन निनलेक वड़ वहाँ आप परी शुद्धालमा उताया रहान है यह पिछ गुड़ कमार्ण अभी तक आपने पुछ आत्मा का बप्तिस् आपके लिए प्रार्थना करना चाहूंगा और मिलकर आप भी प्रार्थना करें अपने हाथों को उठाकर प्रार्थना करें परी शुद्धान आयन अलगर थावे जंगल नंगे किना दी होड़ा स्थ वतरंचे यह परमेश्यपत हम आपको दिल सधने माहाँ देते हैं यह म के जीवन के बारे में हम सुन पाए इवड़ा के जनत रखरते तिल याल्मा विड़वरा अगर में रभुजी जितने लोगों ने वच्छन को सुना हरेक से आप बाच्छीत कर रहे उसके धनेवा हरें जीवतिल वरल चुड़यान फवंटंगल इन पकलकार यह सोरकतले परी परी शुद्धाल वाह वेल जने ओड़िक आप अवन तले का चल्मा रागट अगर थावी सवत्वजी हर प्रकार के सूखेपन को अभटाईये पिता आपके पवित्रात्मा की वो नदी एक हरी आली को जावपन को एक फल्वंतिता को हरेक जीवनों के अंदर प्रदान करने अभर आपका सामर्द प्रवाहित होने पाई नए बलको वे लोग महसूस करने पाई प्रभुजे कलिस्या को तमाम प्रभु के दासों का पाश्चित कीजिए